नमस्ते दोस्तों, मैं प्रियंका प्रिया आपका jpmd में स्वागत करती हूँ। आजकल कोई भी आप प्रतियोगिता परीक्षा दीजिएगा, उसमें आर्थिक सर्वेक्षण से दो, तीन, कभी-कभी चार भी क्वेश्चन आ जाता है। इसीलिए आज जो 2022-23 का आर्थिक सर्वेक्षण बिहार का आया है, उस पर मैं एक वीडियो लाई हूँ। इससे आपको इस आज से लेकर अगले साल तक, जब तक कि अगला सर्वेक्षण नहीं आता है, कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा दीजिएगा, इससे आपको चार या पांच क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा। और एक क्वेश्चन से आपका सिलेक्शन रुक जाता है तो फिर चार पांच नंबर बहुत मायने रखता है। विधानमंडल में वित्त मंत्री विजय चौधरी ने पेश किया 2022-23 आर्थिक सर्वेक्षण। कमाई तेरह प्रतिशत बढ़ी तो शहरों में बारह दशमलव दो प्रतिशत और गांव में नौ दशमलव सात प्रतिशत बढ़ गई महंगाई। पिछली बार की तुलना में प्रति व्यक्ति सालाना आय चौसठ सौ रुपये बढ़कर चौवन हजार तीन सौ तिरासी हो गई। पिछली बार की तुलना में प्रति व्यक्ति सालाना आय कितना बढ़ा है? चौसठ सौ रुपया। इसको ध्यान रखिएगा। और चौवन बढ़कर हो गया है चौवन हजार तीन सौ तिरासी। केंद्र राशि में लगातार कटौती कर रही है। सीधा असर राज्य की विकास दर पर पड़ना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सोमवार को विधानसभा में वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी की ओर पेश 2022-23 का आर्थिक सर्वेक्षण यह साबित करता है कि उन्होंने कहा कि हमारे पास प्राकृतिक संसाधन भी नहीं है। बिहार अपने कारगर नीति और कुशल वित्तीय प्रबंधन के बूते विकास कर रहा है। पिछ, राज्य में पिछले वित्तीय वर्ष में दस दशमलव नौ आठ प्रतिशत की विकास दर हासिल की है, जबकि पिछली बार कोरोना काल में यह माइनस तीन दशमलव दो प्रतिशत थी। इस मामले में बिहार का स्थान देश में तीसरा है। इसको याद रखिएगा कि जो हम राज्य में पिछले वित्तीय वर्ष में हम लोग कितना विकास दर हासिल किए हैं, दस दशमलव नौ आठ प्रतिशत। और ये देश में कितने नंबर पर है बिहार? तो बिहार क्या है, तीसरे नंबर पर है। बिहार से आगे केवल आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश का है ग्यारह दशमलव चार प्रतिशत और राजस्थान है दूसरे नंबर पर ग्यारह दशमलव जीरो चार प्रतिशत। जबकि राष्ट्रीय औसत, जबकि राष्ट्रीय वृद्धि दर कितनी है, विकास दर आठ दशमलव आठ छह प्रतिशत। प्रति व्यक्ति आय में चौसठ सौ रुपये की वृद्धि हुई है। वर्तमान मूल्य पर बिहार की प्रति व्यक्ति आय चौवन हजार तीन सौ तिरासी रुपये हो गई है। कमाई तो बढ़ी ही है, महँगाई भी एक हद तक कंट्रोल हो रही है। शहरों में यह राष्ट्रीय औसत के बराबर बारह दशमलव दो प्रतिशत तो गाँव में राष्ट्रीय औसत से ढाई प्रतिशत कम रही है। चिंता बस एक है कि राज्य में पूंजी निर्माण 2016-17 के बाद लगातार घट रही है। केंद्रांश में कितनी कमी? बकौल वित्त मंत्री, केंद्रांश की राशि में 10 प्रतिशत से अधिक की कमी हुई है और वह भी समय पर नहीं मिली। सीधा असर योजनाओं पर पड़ा। कटौती नहीं होती तो राज्य का विकास दर और अधिक होता, प्रति व्यक्ति आय में और बढ़ोतरी होती। कौन क्षेत्र बने ग्रोथ इंजन? अर्थव्यवस्था को वायु परिवहन, भंडारण जैसी तीसरी तृतीय क्षेत्र की सेवाओं ने उछाल दिया है। अर्थव्यवस्था को वायु परिवहन, भंडारण जैसी तृतीय क्षेत्र की सेवाओं ने उछाल दिया है। मछली और पशुपालन का भी इसमें योगदान है। ऐसा कैसे हुआ? कोरोना कोरोना काल में गतिविधियाँ ठप थीं, स्थितियाँ सामान्य हुई तो सेवा क्षेत्र कुलाचे भरने लगे। प्रति व्यक्ति आय पर असर। बीते वित्तीय वर्ष में आर्थिक गतिविधियाँ पटरी पर लौटी तो लोगों की कमाई भी बढ़ी। प्रति व्यक्ति आय में चौसठ सौ रुपये की वृद्धि हुई है। क्या यह संतोषजनक है? नहीं, आय में और उछाल आता यदि केंद्र से मिलने वाली राशि में कटौती नहीं होती। अस्सी प्रतिशत आबादी गाँव में, वहाँ क्या गाँव में हर वार्ड में दस सोलर लाइट लग रही है। लाइट से क्या होगा? सात दशमलव आठ आठ करोड़ किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन घटेगा। देखिए कितना इंपॉर्टेंट है। सात दशमलव आठ आठ करोड़ किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन घटेगा, जो पैंतीस दशमलव आठ तीन लाख करोड़ लाख पेड़ लगाने के बराबर है। जो कितने पेड़ के बराबर है? पैंतीस दशमलव आठ तीन लाख पेड़ लगाने के बराबर है। विकास का पैमाना तो शहरीकरण है। इस मोर्चे में भी वृद्धि हुई दर्ज की है। शहरीकरण ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत से बढ़कर सोलह दशमलव दो प्रतिशत हो गया है। शहरीकरण ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत से बढ़कर सोलह दशमलव दो प्रतिशत हो गया है। इसको याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। परिणाम क्या हुआ? शहरी आबादी बढ़ी तो राज्य में नौ नए नगर परिषद, नगर परिषद की संख्या कितनी हुई है? नौ, और एक सौ ग्यारह नई नगर पंचायतें, नगर परिषद नौ और एक सौ ग्यारह नई नगर पंचायतें बनी। राज्य की माली हालत कैसी है? सर्वे कहता है कि आर्थिक स्थिति ठीक ठाक है।
इसमें केंद्र से अधिक योगदान राज्य के नीतिगत प्रबंधन का है। केंद्र की राशि में तो कटौती हुई है तो क्या हुआ? स्थिर पूंजी निर्माण में लगातार कमी हो रही है, क्योंकि वेतन और कर्ज वापसी पर खर्च बढ़ा है। राज्य में इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ कैसा है? इंफ्रास्ट्रक्चर की वृद्धि दर बीस दशमलव चार प्रतिशत रही, यह देश में सर्वाधिक है। वायु परिवहन क्षेत्र में तो चौवन दशमलव चार प्रतिशत तो परिवहन क्षेत्र में इकतीस दशमलव आठ प्रतिशत में उछाल दर्ज हुई। इससे क्या हुआ? सड़कें बनी तो वाहन की बिक्री बढ़ी। यूपी, महाराष्ट्र के बाद बिहार में इनका सबसे अधिक निबंधन हुआ है। जो वाहन की बिक्री है वह यूपी, महाराष्ट्र के बाद सबसे ज्यादा कहाँ हुआ है? बिहार में। खेती किसान की हालत कैसी है? सिंचाई, खेती से भी क्वेश्चन रहता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा इसे। सिंचाई और कई फसलों जैसे मखाना, फल, सब्जी, मक्का, औषधीय पौधे और चाय पर फोकस। सिंचाई पर बाईस तेईस में सैंतीस दशमलव दो दो लाख करोड़ खर्च हुआ है। परिणाम क्या हुआ? शुद्ध बुआई का क्षेत्र पचास दशमलव पाँच लाख हेक्टेयर और अनाज उत्पादन एक सौ इक्यासी लाख टन पहुंच गया है। शहर गांव में काम तो मानव विकास। सत्रह वर्षों में शिक्षा स्वास्थ्य पर खर्च ग्यारह गुना और आठ गुना बढ़ा है। परिणाम क्या हुआ? तमाम सूचकांकों में सुधार, नामांकन बढ़ा, जीवन संभाव्यता दर पैंसठ दशमलव आठ से बढ़कर उनहत्तर दशमलव पाँच हो गई है। जीवन संभाव्यता दर पैंसठ दशमलव आठ से बढ़कर उनहत्तर दशमलव पाँच वर्ष हो गई है।